प्रिय शिक्षार्थियों नमस्कार। शिवराज विजयस्थ यवन दुराचार नामक एकादश पाठ के इस तृतीय भाग में आप सबका स्वागत है। आइए आगे चलते हैं। इससे पूर्व हमने देखा कि किस प्रकार से महामद नामक यवन के अत्याचारों का वर्णन किया जा रहा था। उसी वर्णन को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, अथ वीर गृहीतम अखिलम वित्तम पराजिता आर्य सेनाः बंदीकृता वयम संचितम अमलम यशः इतोपि न शाम्यति ते क्रोधस चेद अस्मान् ताड़य मारय छिन्धि भिन्धि पातय मज्जय खंडय कर्तय ज्वलय किंतु त्यज इमाम अकिंचित करीम जडाम महादेव प्रतिमाम। अद्यैवं न स्वीकरोषि तद गृहाण अस्मत्तः अन्यदपि सुवर्णकोटिद्वयं त्रायस्व मैनां भगवन्मूर्तिं प्राक्षिः इति साम्रेडं कथयत्सु रुदत्सु पतत्सु विलुण्ठत्सु प्रणमत्सु च पूजकवर्गेषु। इस परिच्छेद में, इस पैराग्राफ में सोमनाथ तीर्थ पर जब आक्रमण हुआ था, उस आक्रमण के दौरान उस महामद नामक यवन ने जो दुराचार किया और उस समय की जो जनता थी वहाँ उपस्थित, उनकी कथा को यहाँ विस्तार से वर्णन किया जा रहा है। वहाँ उपस्थित जो पूजक वर्ग था, वह जो दुराचारी था महामद नामक, उससे क्या कहती है, उसका वर्णन यहाँ है। वे कहते हैं कि अथ वीर, हे वीर, गृहीतम अखिलम वित्तम, आपने संपूर्ण वृत्त, संपूर्ण पैसा, संपूर्ण धन धान्य हमसे छीन लिया है, ले लिया है। हमारी आर्य सेना जो है वह पराजित हो चुकी है। हम सभी बंदीकृता, हम आपके द्वारा दास बना लिए गए हैं। संचितम अमलम यशः, आपने धवल यश की प्राप्ति कर ली है। इसके बाद भी अगर आपकी क्रोधवन्नी शमित नहीं हो रही है, शांत नहीं हो रही है, तो अस्मान ताड़य, हमें मारिए, अस्मान ताड़य, हमें पीटिए, मारय मारिए, छिंदी हमें काट डालिए, भिंदी हमें विदीर्ण कर दीजिए, पातय हमें ऊंची ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं से गिराइए, मज्जय हमें समुद्र में डुबो दीजिए, खंडय टुकड़े टुकड़े कर दीजिए, कर्तय बीच में से काट दीजिए, ज्वलय जला दीजिए, किंतु त्यज इमाम अकिंचित करीम जड़ाम महादेव प्रतिमाम। भगवान महादेव की जो जड़ प्रतिमा वह थी, जिसने कि आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ा है, ऐसी महादेव की प्रतिमा को आप छोड़ दीजिए। यदि एवं न स्वीकरोषि, यदि इतने पर भी आपका मन नहीं मान रहा है, तद तो गृहाण अस्मत्तः अन्यदपि स्वर्ण कोटिद्वयम, तो हमसे और भी दो कोटि स्वर्ण आप स्वीकार कीजिए, लेकिन त्रायस्व रक्षा कीजिए। मैं नाम भगवान मूर्तिम प्राक्षी, इस भगवान की मूर्ति को आप मत स्पर्श कीजिए। इस प्रकार साम्रेडम बार बार अनेक बार कथयत्सु कहने पर, रुदत्सु रोते हुए, पतत्सु पैरों में गिरते हुए, विलुंठत्सु परेशान होते हुए, प्रणमत्सु प्रणाम करते हुए पूजक वर्ग के द्वारा इन सभी क्रियाओं को करने के बावजूद भी, अर्थात इस भारतवंश की जो जनता है उसका विवरण यहाँ दिया गया है। वहाँ जितनी जनता थी, जितनी प्रजा थी, उस संपूर्ण प्रजा अपने आप को हारा हुआ प्रतीत कर रही थी और उस यवन के दुराचारों का यहाँ वर्णन किया जा रहा है। कुछ विशेष शब्दों को जानते हैं। आर्य सेना, आर्याणाम सेना, आर्य सेना, षष्ठी तत्पुरुषः अत्र समासः। पूजक वर्गेषु, पूजकानां वर्गः, पूजक वर्गः, तेषु पूजक वर्गेषु एवं षष्ठी तत्पुरुषः। सुवर्ण कोटिद्वयं, सुवर्णस्य कोटिद्वयं, सुवर्णकोटिद्वयं षष्ठी तत्पुरुषः। त्रायस्व त्रैरक्षणे धातोः लोट् लकारे सिप् प्रत्यये कृते त्रायस्व इति रूपं निष्पद्यते। मा स्प्राक्षिः स्पृश धातोः लुङ् लकारे सिपि नाम मध्यम पुरुषैकवचने रूपमिदं सिद्ध्यति। अत्र विशेषः वर्तते मांगयोगे अडागमः आडागमश्च नैव भवति। तत्र यत्र कुत्रापि मा इत्यस्य प्रयोगः भवति तत्र लुङ् लकारो भवति अथवा लङ् लकारः भवति, परम् अडागमस्य तत्र आडागमस्य तत्र प्रयोगः नैव भवति। कथयत्सु कथ धातु से शतृ प्रत्यय करने पर सप्तमी विभक्ति के बहुवचन में यह कथयत्सु शब्द सिद्ध होता है। रुदत्सु रुधिर रोदने धातु से शतृ प्रत्यय और पुनः पूर्ववत ही सप्तमी विभक्ति के बहुवचन में यह शब्द सिद्ध होता है। चलिए मूल पाठ को देखते हैं आगे। आगे मूल पाठ है, नाहम मूर्तिर्विक्रीणामि किंतु भिनद्मि इति संगर्ज जनतायाः हाहाकार कलकलम आकर्णयन् घोरगदया मूर्तिम् अतुत्तुटत्। गदापात समकालमेव च अनेक अर्बुद पद्म मुद्रा मूल्यानि रत्नानि मूर्तिमध्यात् उच्छलितानि परितः अवाकीर्यन्त। स च दग्धमुखः तानि रत्नानि मूर्तिखण्डानि च क्रमेलकपृष्ठेषु आरोप्य सिन्धुनदीम् उत्तीर्य स्वकीयां विजयध्वजिनीं गजनीं नाम राजधानीं प्राविशत्।
इस प्रकार जब संपूर्ण पूजक वर्ग उस मंदिर प्रदेश का, उस तीर्थ स्थल का पूजक वर्ग अनेक प्रकार से वारंवार विनती करता है और कहता है कि भगवान महादेव की मूर्ति को आप मत स्पर्श कीजिए, आप मत छुइए, जो भी संभव है हमारी ओर से हम सब कुछ आपको देने के लिए तैयार हैं, आप चाहे तो हमें मारे, पीटे, काटे। इस प्रकार विनय करने के बाद भी जब वह नहीं मानता और इसका इसके उत्तर के स्वरूप में वह यवन महामद कहता है कि न अहम मूर्तिर विक्रीणामि, मैं मूर्तियों को खरीदता नहीं हूँ, बेचता नहीं हूँ, किंतु भिनद्मि, उसे मैं तोड़ता हूँ। यह उसका ध्येय वाक्य था। इस प्रकार संगर्ज गर्जना करके ऊंची आवाज में तीव्र स्वर से वह जनतायाः हाहाकार कलकलम आकर्णयन ऊंची गर्जना करता है और जनता का जो हाहाकार की स्वर है, हाहाकार का स्वर है, आवाज़ है, उसे सुनते हुए अपनी गदा के माध्यम से उस मूर्ति को तोड़ देता है। गदा पात समकाल में जब वह गदा उस मूर्ति पर, भगवत मूर्ति पर गिरती है, उसी समय वह मूर्ति टूटकर जब बिखरती है तो उस मूर्ति से अनेक अर्बुद पद्म मुद्रा मूल्यानि, अनेक अर्बुदों के मूल्य के समान मूल्य वाली, अनेक अर्बुद पद्म की मूल्य वाली मुद्राएँ और अनेक रत्न उस मूर्ति के मध्य से उच्छलित होते हैं, निकल पड़ते हैं, बाहर कूद पड़ते हैं और परितः सभी और अवाकीर्णंत यानी फैल जाते हैं। सचदग्ध मुखः, और वह जले हुए मुँह वाला, तानी रत्नानि मूर्ति खंडानि च, और उन रत्नों को और मूर्ति के खंडों को क्रमेलक पृष्ठेषु ऊँटों के पीठ पर आरोप्य लाद करके सिंधु नदी को पार करके अपनी विजय ध्वजा फैल रही है जिस जगह पे ऐसी राजधानी में, गजनी नामक राजधानी में प्रवेश करता है। तो यहाँ पे बताया कि वह जो महामद नामक यवन था वह लेश मात्र भी पूजक वर्ग के निवेदन पर टस से मस नहीं होता है और अपने जो उसका उद्देश्य होता है, उसका जो ध्येय वाक्य है कि मूर्तियों को तोड़ना, मंदिरों को तोड़ना, उन अपने उद्देश्यों की पूर्ति में वह तत्पर रहता है और सोमनाथ जैसे महातीर्थ को धूली में मिला करके वहाँ की संपूर्ण धन धान्य संपत्ति को, महान रत्न राशि को वहाँ से उठा करके अपनी राजधानी में, गजनी में वह प्रवेश करता है। यह विशेष रूप से हम व्याकरणात्मक विशेष टिप्पणी को समझते हैं। अतुत्रुटत, यहाँ त्रुट छेदने धातु से णिच प्रत्यय और पुनः लुंग लकार में यह अतुत्रुटत शब्द बनता है। अकीर्यंत, यहाँ पे क्री धातु से यक यानी सार्वधातु के यक हुआ है, पुनः लंग लकार में बहुवचन में यह रूप सिद्ध होता है। प्राविशत, प्र उपसर्ग पूर्वक विष धातु से लंग लकार में प्रथम पुरुष एक वचन में प्राविशत शब्द सिद्ध होता है। अनेक अर्बुद पद्म मुद्रा मूल्यानि, अनेकानि अर्बुद पद्मानि, अनेक अर्बुद पद्मानि कर्मधारयः, अनेक अर्बुद पद्मानां मुद्रा, अनेक अर्बुद पद्म मुद्रा एवं षष्ठी तत्पुरुष।
तस्याः मुद्रायाः मूल्यम अनेक अर्बुद पद्म मुद्रा मूल्यम। पुनः षष्ठी तत्पुरुषः। अनेक अर्बुद पद्म मुद्रा मूल्यम येषां तानि अनेकार्बुद पद्म मुद्रा मूल्यानि एवं प्रकारेण बहुव्रीहि। हाहाकार कलरवम, हाहाकारं च कलरवं च हाहाकार कलरवम। कलरवम का अर्थ ध्वनि से है, जो वहाँ उपस्थित जनता की आवाज़ें थी उसके लिए यह शब्द प्रयोग है। दग्धम मुखम यस्य सः दग्धमुखः, यह विशेष करके उस यवन महामद के लिए दग्धमुख शब्द का प्रयोग है, क्योंकि हम कभी भी उन अत्याचारी दुराचारियों के लिए संबोधन के रूप में जब भी शब्द प्रयोग होगा वह इसी प्रकार के शब्दों का हम प्रयोग देख सकेंगे। आगे मूल पाठ को देखते हैं। अथ कालक्रमेण सप्ताशीति उत्तर सहस्रतमे वैक्रमाब्दे सशोकं सकष्टं च प्राणांस्त्यक्तवती महामदे गौरदेशवासी कश्चित् शहाबुद्दीन नामा प्रथमं गजनीदेशम् आक्रम्य महामदकुलं धर्मराजलोकाध्वन्यध्वनीनं विधाय सर्वाः प्रजाश्च पशुमारं मारयित्वा तद्रुधिरार्धं मृदा गौरदेशे बहून् गृहान् निर्माय चतुरंगिण्या अनीकिन्या भारतवर्षं प्रविश्य शीतलशोणितान् असयन् पंचाशद उत्तर द्वादश द्वादशतमिते अब्दे दिल्लीम् अश्वयां बभूव। अथ कालक्रम से अर्थात काल के क्रम से हमने देखा, इससे पूर्व काल की महिमा का वर्णन है, उसी काल की महिमा का एक स्वरूप, एक झलक यहाँ पर दृष्टिगोचर होती है। वह कहते हैं कि कालक्रम से कालांतर में काल बीतने पर सप्ताशीति उत्तर सहस्रतमे अर्थात एक हजार सतासी विक्रमाब्द में सशोकम, शोक के साथ, दुख के साथ, सकष्टम और कष्ट के साथ प्राणांस्त्यक्तवती महामदे, उस महामद नामक जो यवन है वह कैसे अपने शरीर को त्यागता है दुख के साथ, कष्ट के साथ। आखिर कहा गया है कि कालो ही दुरतिक्रमः, काल को हम अतिक्रमण नहीं कर सकते, और उसका ही परिणाम देखा कि जैसा उस महामद नामक यवन ने कर्म किया था उसका प्रतिफल वह अपनी मृत्यु के समय भोगता है, अत्यंत दुख और अत्यंत कष्ट के साथ वह अपने प्राणों को त्यागता है। उसके प्राण त्यागने के पश्चात गौर देशवासी कोई शहाबुद्दीन नामक जो राजा था गौर देश का, वह प्रथमम गजनी देशम आक्रम्य, सर्वप्रथम वह गजनी देश पर आक्रमण करता है और महामद कुलम, जो महामद नामक यवन था जिसने भारत को बारह बार लूटा, उसके कुल को धर्मराज लोक अध्वनि अध्वनिनम विधाय, धर्मराज अर्थात यमराज के लोक अर्थात यमराज का जो निवास स्थान है उस निवास स्थान का जो अध्वनि है, यानी अध्वनि का अर्थ है मार्ग, यमराज के लोक के मार्ग पर अध्वनिनम यानी पथिक बना करके, सर्वाः प्रजाश्च पशुमारं मारयित्वा, वहाँ की सभी प्रजाओं को पशुमारम, पशु के समान मार करके, तद रुधिर आर्द्र मृदा, उनके रुधिर, उनके रक्त से गीली मिट्टी के द्वारा गौर देश में बहून गृहान निर्माय, अपने देश में, गौर देश में अनेक घरों का निर्माण करके चतुरंगिनी अनीकिन्या, चतुरंगिनी कहा जाता है सेना के लिए, सेना के चार अंग माने गए हैं, हस्ती यानी हाथी पर बैठ के, अश्वारोही अश्व पर बैठकर, रथ पर आरोह करके रथ पर बैठकर और पदाति, ये चार श्रेणियाँ सेना की की गई है और उसे ही चतुरंगिनी कहा गया। और अनीकिनी यहाँ पे सेना के लिए शब्द प्रयोग है। तो चतुरंगिनी सेना लेकर के भारतवर्षम प्रवेश, भारतवर्ष में वह प्रवेश करता है। और उसके पश्चात शीतल शोणितान, शीतल यानी ठंडा हो चुका है, शोणित यानी रक्त जिनका, ऐसे भारतवर्षियों के लिए यह संबोधन है, भारतवर्षियों के लिए यह शब्द प्रयोग है कि भारतवर्षीय लोग कैसे थे जिनका शोणित, जिनका रक्त शीतल हो चुका था, ठंडा पड़ चुका था, उन्हें असयन तलवार के घाट पर उतार कर, यानी उनको मृत्यु की ओर भेज करके। पंचाशत उत्तर द्वादश तमिते अब्दे 1250 में दिल्ली अश्वयाम बभूव, दिल्ली को अश्वों से अपनी सेना से घेर लिया या अश्वशाला बना दिया। इस प्रकार से उसने संपूर्ण दिल्ली को अपने अंडर में, अपने सानिध्य में ले लिया। इसी बात को यहाँ कहा गया है। और इस मूल पाठ में हमने देखा कि किस प्रकार काल का अतिक्रमण भी संभव नहीं है। जिस काल ने कभी यवन महामत को इतना दुराचारी बना दिया था, इतना शक्तिशाली बना दिया था, उसी के राज्य में, उसी के देश में कोई अन्य आकर के उसी प्रकार वहाँ की जनता को पशुओं के समान मार करके और उनके रुधिर से, उनके रक्त से सनी हुई मिट्टी से अपने घरों को बनाने वाला अन्य कोई उपस्थित हो गया। इसीलिए काल का कभी भी अतिक्रमण संभव नहीं है। हमें यह साहित्य का मूल पाठ इसी ओर इंगित करता है। यहाँ देखते हैं कुछ विशेष शब्द जिनमें कालक्रमेण, कालस्य क्रमः कालक्रमः, तेन कालक्रमेण, अत्र षष्ठी तत्पुरुषः वर्तते। सशोकम, शोकेन सहितं सशोकम, अव्ययीभाव समासः अत्र वर्तते। एवमेव सकष्टं कष्टेन सहितं सकष्टम। अध्वनिनम, अध्वानं गच्छतीति अध्वनिनः, पान्थः पथिकः इत्यर्थे तम अध्वनिनम उपपद तत्पुरुषः। अध्वनौ यत्खौ इत्यनेन सूत्रेण अत्र ख प्रत्ययः, ख प्रत्ययस्य स्थाने आयने इनीयः फडकच घाम प्रत्ययादीनाम् इत्यनेन सूत्रेण इन इति आदेशः भवति। धर्मराजलोकाध्वनिनः ध्वन्यध्वनीनम, धर्मराजस्य लोकः धर्मराज लोकः, धर्मराज का साम्राज्य, धर्मराज जहाँ रहते हैं वह निवास स्थान, षष्ठी तत्पुरुष। रुधिरार्धम मृदा तेषां रुधिरः तद रुधिरः, षष्ठी तत्पुरुषः। तेन आर्द्रा तद रुधिरार्द्रा, तृतीया तत्पुरुषः। तद रुधिरार्धमृत तद रुधिरार्धमृत तया तद रुधिरार्धम मृदा कर्मधारयः। इस प्रकार यह समास को भी हम देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे त्यक्तवती, त्यज धातु से तवक्तु प्रत्यय करने पर सप्तमी विभक्ति के एक वचन में यह शब्द सिद्ध होता है। आक्रम्य में भी आ उपसर्ग पूर्वक क्रम धातु से ल्यप प्रत्यय करने पर आक्रम्य शब्द का हम स्वरूप देख पाते हैं। पशुमारम, यथा पशु मार्यते तथा इत्यर्थः, जिस प्रकार पशु को मारा जाता है उसी अर्थ को यहाँ द्योतित करता है पशुमारम शब्द। पशु उपसर्ग पूर्वक पशु उपपद में रहते हुए मृ धातु से णमुल प्रत्यय, उपमाने कर्मणि च इत्यनेन सूत्रेण यहाँ उपमान के रूप में प्रयोग हुआ है और इसीलिए यहाँ पर पशु उपपद में मृ धातु से णमुल प्रत्यय हुआ है। अश्वयाम बभूव तेन अतिक्रामति इस अर्थ में, यानी अश्वों से अतिक्रमण करना, इस अर्थ में यहाँ अश्वयाम बभूव शब्द का, इस धातु का प्रयोग हुआ है। अश्व शब्द से णिच प्रत्यय, पुनः भू धातु से लिट लकार में यह अश्वयाम बभूव बनता है। बभूव बभूवतु बभूवु, इस प्रकार से लिट लकार में भू धातु के रूप बनते हैं। अनिकिन्या, अनीकम, अनीक का अर्थ है रण। अनीकम अस्ति अस्याः सा अनीकिनी, यानी रण है, युद्ध है जिसका वह अनीकिनी, यह सेना के लिए यह शब्द बनता है। तया अनीकिन्या, अनीक शब्द से इनी प्रत्यय हुआ है। अत इनी ठनौ से तदस्यास तस्मिन्निति इस अर्थ में अत इनी ठनौ से इनी और ठन प्रत्यय होते हैं। शीतल शोणितान, शीतलानि शोणितानि येषां ते शीतल शोणिताः तान शीतल शोणितान, शीतल हो चुका है शोणित जिनका, रक्त जिनका ठंडा पड़ चुका है, इस अर्थ में यहाँ पर बहुव्रीहि समास हुआ है। एवं प्रकारेण वयम् अत्र पश्यामः। अस्मिन् तृतीये भागे अस्माभिः दृष्टं कथं महामदेन भारतवर्षं प्रति आक्रमणं कृतं, तदनु तस्यैव देशे तस्यैव प्रदेशे अन्येन जनेन आक्रमणं कृतम्। इस प्रकार से काल के अतिक्रमण को यहाँ सर्वथा असिद्ध बताया है। और इस तृतीय भाग में हमने देखा कि किस प्रकार से शहाबुद्दीन नामक जो शासक था, शहाबुद्दीन नामक गौड़ देश का निवासी था, वह महामद के कुल को सर्वथा विनष्ट कर भारत की ओर बढ़ता है। अब इससे अग्रिम विषय हम अग्रिम पाठ में, अग्रिम भाग में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।